तोक्यो अलम्पिक में नीरत चोपडा ने जिस भाले से भारत को गोल्ड मेडल दिला था, वो भाला नीरत चोपडा को पाकिस्तान के खिलाडी में दिया था ये खुलासा खुद नीरच चोपडा ने एक इंटिव्यू में थिया है दरसल गोल्ड मेडल जीत कर इतिहास रचने वाले नीरच चोपडा का भाला पाकिस्तान के प्लेयर के पास था नीरच ने जैबलिन थ्रोग के फाइनल में 87 तशमला 5-8 दूर भाला फेक कर भारत को एथलेटिक्स में पहला गोल्ड दिलाया था लेकिन फाइनल से पहले नीरच के लिए सब कुछ ठीक नहीं था उन्हें अपना जैबलिन नहीं मिल रहा था ऐसा इस विज़स से हुआ था क्योंकि उनका जैबलिन पाकिस्तान के अर्शद नदीम के पास था नीरच चोप्रा ने टाइम्स ओफ इंडिया को दिये इंटिव्यू में बताया है कि मैं फाइनल की शुरवात से पहले अपना जैबलिन तलाश कर रहा था मुझे वहें मिल नहीं रहा था अचानक मैंने देखा कि अर्शद नदीम मेरे जैबलिन के साथ घुन रहा है मैंने उससे कहा भाई यह मेरा जैबलिन है यह के देदो मुझे इससे थ्रोः करना है मैंने अपना पहला थ्रोः काफी जल्दबाजी में फेका था नीरज ने आगे बताया कि अर्शद नदीम ने कौलिफाइंग राउंड में बहुत अच्छा प्रदर्शन किया उन्होंने फाइनल में भी बड़िया खेल दिखाया मुझे लगता है कि वे पाकिस्तान के लिए अच्छा है कि उनके पास जैवलिन में रूची दिखाने का अच्छा मौका है और वो भविश में अंतराश्चे मंच पर अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं नीरज ने पाकिस्तान के लोगों को एक संदेश भी दिया और कहा कि अर्शद नदीम को सपोर्ट करें उन्होंने पाकिस्तान को जैवलिन में पहचान दी है और उसे आपके सहीयोग की जरूरत है आपको बता दे कि टोकिय ओलंपिक में नदीम पाकिस्तान के पदक दाविदार थे लेकिन 84.62 का उनका सर्वशेष्ट थ्रो मेडल के लिए पर्याप्त नहीं था इससे पहले अर्शद नदीम ने 85.1-6 मीटर के थ्रो के साथ फाइनल के लिए कौलिफाई किया था वह ग्रूप B में तीसरे नंबर पे थे अर्शद नदीम नीरत चोपडा को अपना आदर्श बता चुके है अलम्पिक की आधिकारिक वेबसाइट के प्लेयर प्रोफाईल सेक्शन में नदीम ने नीरत चोपडा को अपना हीरो बताया है नदीम पहले पाकिस्तान अथलीट है जिन्होंने अलम्पिक में किसी भी ट्रैक और फील्ड इवेंट के फाइनल के लिए क्वालिफाई किया तोक्यों अलम्पिक के फाइनल से पहले नीरत चोपडा और अशद नदीम का पहले भी सामना हो चुका था जहां दोनों के बीच कड़ी टककर देखने को मिली थी नदीम ने साथ 2016 में भारत में आयो जिद दक्षन एशियाए खेलों में कांसे पधक जीता था स्वन्ण पधक नीरत चोपडा के नाम रहा था इसके बाद नदीम ने एशियाए खेलों में रजत पधक जीता जहां चोपडा ने फिर स्वन्ण पधक पर कबजा किया था